हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है मनीष और DAV GURU के एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग Maths के चैप्टर वन का सिक्स्थ वर्कशीट कंप्लीट करने वाले हैं। इससे पहले का जितना सारा वर्कशीट है और इंट्रोडक्शन वीडियो है आपको सभी Maths वाले PLAYLIST में मिल जाएंगे और जो बाकी सब्जेक्ट के वीडियोस भी हैं वो भी आपको subject wise class wise PLAYLIST में ही मिल जाएंगे। आप वहां से जाके उन वीडियोस को देख सकते हो, उनको देखना, और अगर आपको वो हेल्पफुल लगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह DAV public school के लिए वीडियोस आते रहते हैं। Worksheet सिक्स में जितना भी क्वेश्चन गिवन है उसमें हमें रैशनल नंबर को कंपेयर करना होगा। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि हम लोग कितने तरीकों से रैशनल नंबर को कंपेयर कर सकते हैं। जैसे कि मान लेते हैं कि पहला तरीका को समझने के लिए एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे कि कुछ रैशनल नंबर है two by three, one by three, five by three, ऐसा अगर कोई रैशनल नंबर का सेट है, अगर उसे हमें कंपेयर करना है तो हम लोग नंबर लाइन को यूज़ करके भी कंपेयर कर सकते हैं कि कौन सबसे बड़ा है, कौन सबसे छोटा है, इस तरीके से। तो हम लोग नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे और सब सारे रैशनल नंबर को पुट करेंगे नंबर लाइन पे। कहीं पे तो जीरो होगा और यहाँ पे जितना सारा रैशनल नंबर है सब पॉजिटिव रैशनल नंबर है। मान लेते हैं एक नेगेटिव है, ये नेगेटिव हो गया, तो वन बाई थ्री और फाइव बाई थ्री ये जो दोनों रैशनल नंबर है ये तो प्लस पॉजिटिव है, तो ये हमेशा जीरो के राइट साइड में आएगा। तो पहले वन बाई थ्री आएगा क्योंकि वन बाई थ्री छोटा है और फाइव बाई थ्री बाद में आएगा क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है और जिसका ऊपर बड़ा होता है वही बड़ा होता है, ये हम लोग बोल सकते हैं। तो वन बाई थ्री बाद में फाइव बाई थ्री कहीं पे आएगा, उसको हम लोग प्लेस कर दिए, और माइनस टू बाई थ्री जो है कहीं ना कहीं तो नेगेटिव साइड में ही आएगा, माइनस टू बाई थ्री। तो नंबर लाइन पे हम लोग कैसे कंपेयर करते हैं ध्यान से समझना। कोई भी दो को अगर हमें कंपेयर करना है, मान लेते हैं इन दोनों को हमें कंपेयर करना है, तो जो लेफ़्ट साइड में होगा हमेशा वो राइट साइड वाले से छोटा होगा। जैसे कि यहाँ पे लेफ़्ट में है वन बाई थ्री, तो वो अपने राइट वाले से हमेशा ही छोटा होगा, मतलब one by three is less than five by three. उसी तरह से अगर हम लोग इन दोनों को देखें तो इन दोनों में लेफ़्ट वाला कौन है, राइट वाला कौन है? लेफ़्ट वाला है minus two by three, minus two by three और राइट वाला है वन बाई थ्री। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो राइट में है वही ग्रेटर होगा, तो minus two by three is smaller than one by three. तो ये हो गया पहला तरीका। अगर कुछ रैशनल नंबर्स हमें गिवन है नंबर लाइन पे तो उसको देख के हम लोग आसानी से बता सकते हैं कि कौन बड़ा है और कौन छोटा है। ये वाला मेथड हम लोग किसी क्वेश्चन पे अप्लाई नहीं करेंगे जब तक हमें बोला ना जाए। अगर बोला जाएगा कि स्पेशली हमें नंबर लाइन पे ही दिखा के कंपेयर करना है तभी हम लोग इस मेथड को यूज़ करेंगे, अदरवाइज़ नहीं करेंगे। कंपेयर करने का दूसरा जो मेथड है उसमें जितना सारा रैशनल नंबर होता है, जैसे कि मान लेते हैं टू बाई सेवन हो गया, थ्री बाई फोर हो गया, फाइव बाई टू हो गया, तीन रैशनल नंबर हम लोग ले लिए।
अब जितना सारा रैशनल नंबर होगा उसका डिनोमिनेटर को हम लोग इक्वल करेंगे सबसे पहले, क्योंकि यहाँ डिनोमिनेटर तीनों का सेम था, इसीलिए हम लोग आसानी से देख के बता पाए कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। लेकिन इसमें डिनोमिनेटर इक्वल नहीं है तो सबसे पहले हम लोग डिनोमिनेटर को इक्वल करेंगे, उसके बाद हम लोग आसानी से देख के बता सकते हैं कि कौन बड़ा है और कौन छोटा है। तो डिनोमिनेटर को इक्वल करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले एलसीएम लेंगे जो भी डिनोमिनेटर है उसका। यहाँ पे हम नेगेटिव किसी को बना देते हैं, जैसे कि मान लेते हैं ये नेगेटिव है माइनस थ्री बाई फोर, तो नेगेटिव वाला हम लोग क्लास सिक्स में नहीं पढ़े थे, यहाँ पे नेगेटिव वाला भी एक एग्जाम्पल ले लिए। तो अब नीचे जो कुछ भी होगा अगर उसमें नेगेटिव साइन है भी तो उसको हम लोग को छोड़ के उसका एलसीएम लेना है। तो यहाँ पे हमें क्या क्या दिख रहा है, सेवन, फोर और टू, इसका हम एलसीएम निकाल लेते हैं। टू से ये डिवाइड होगा, सेवन नहीं होगा उतार देंगे, टू टू जा फोर, टू वन जा टू। अब मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि अब तो डिवाइड होने वाला नहीं है, तो एल सी एम जो है क्या हो जाएगा, two into seven into two into one, सबको मल्टीप्लाई करना होगा। टू सेवन जा फोर्टीन, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट हो गया इसका एल सी एम। अब यहाँ पे सभी फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर में हमें ट्वेंटी एट ला देना है, ठीक है। तो तीन फ्रैक्शन के लिए जगह बना देते हैं, तीनों के नीचे ट्वेंटी एट आना चाहिए, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट। अब यहाँ पे सेवन से फोर टाइम्स में ट्वेंटी एट आता है, सेवन से कितने टाइम्स में ट्वेंटी एट आता है, फोर टाइम्स में, तो ऊपर भी फोर से मल्टीप्लाई करके हम लोग यहाँ पे लिख देंगे, फोर टू या एट हो जाएगा। तो टू बाई सेवन जो फ्रैक्शन था उसको हम लोग एट बाई ट्वेंटी एट लिख सकते हैं, ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है, ऐसा हम लोग किए हैं ऑलरेडी। उसके बाद दूसरा जो फ्रैक्शन है उसमें नीचे फोर है, फोर के जगह ट्वेंटी एट हम लोग लिखे हैं जब, तो फोर सेवन जा होता है ट्वेंटी एट, तो ऊपर भी हम लोग सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, यहाँ पे ट्वेंटी वन माइनस में आएगा क्योंकि वहाँ पे माइनस थ्री था। और उसके बाद तीसरा जो नंबर है वो है टू, टू से कितने बार में ट्वेंटी एट आता है, फोर्टीन टाइम्स में, तो ऊपर भी हम लोग फोर्टीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, फोर्टीन फाइव जा सेवेंटी होता है, तो यहाँ पे सेवनटीन लिख देंगे। अब हम लोग यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं इन तीनों को बहुत आसानी से कि कौन सबसे बड़ा है कौन सबसे छोटा है। यहाँ पे जो सबसे बड़ा नंबर होगा वो पॉजिटिव में से ही कोई होगा, तो सबसे बड़ा हो जाएगा सेवेंटी बाई ट्वेंटी एट, ये सबसे बड़ा हो जाएगा। उससे छोटा कौन होगा, एट बाई ट्वेंटी एट, उससे छोटा कौन हो जाएगा, minus twenty one by twenty eight. तो इस मेथड से हम लोग ज़्यादातर यूज़ करेंगे किसी भी रैशनल नंबर को कंपेयर करने में। तो इस तरीके से हम लोग बता सकते हैं कि अगर गिवन रैशनल नंबर्स है उसमें सबसे बड़ा कौन है और सबसे छोटा कौन है। अब यहाँ पे हम लोग सबका ओरिजिनल फॉर्म लिख देंगे। सेवेंटी बाई ट्वेंटी एट का ओरिजिनल फॉर्म जो है वो क्या था, फाइव बाई टू, तो यहाँ पे फाइव बाई टू इस सबसे ज़्यादा बड़ा हो गया ये नंबर। उसके बाद है माइनस, यहाँ पे बीच में है eight by twenty eight, eight by twenty eight का जो ओरिजिनल फॉर्म है वो है टू बाई सेवन, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे टू बाई सेवन। और उसके बाद सबसे छोटा हो जाएगा माइनस थ्री बाई फोर। तो ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। इसी को तो हमें कंपेयर करने के लिए बोला गया था ना, तो हम लोग सबको अपना ओरिजिनल फॉर्म में लिख दिए, सिंप्लीफाइड फॉर्म में।
कंपेयर करने का एक तीसरा मेथड भी है जिसमें कि सिर्फ दो ही रैशनल नंबर को हम लोग एक साथ कंपेयर कर सकते हैं। तीन रहेगा तो हम लोग यही सेकेंड वाला मेथड यूज़ करेंगे, दो रहेगा तब हम लोग इसको यूज़ करेंगे। तो दो रैशनल नंबर एक लेते हैं, जैसे कि टू बाई फाइव है और दूसरा रैशनल नंबर है थ्री बाई सेवन। अब इसको हमें कंपेयर करना है तो हम क्या करेंगे, इसमें सिंपली हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे। टू को सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे और फाइव को थ्री से। सेवन टू जा हो जाएगा फोर्टीन। इसको हमेशा L H S, L H S में ही लिखेंगे, आर एच एस में लिखेंगे तो गलत हो जाएगा। और फाइव थ्री जा फिफ्टीन हुआ, इसको आर एच एस में लिखेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे कि एल एच एस बड़ा है या आर एच एस बड़ा है। यहाँ पे हमें दिख रहा है कि आर एच एस बड़ा है, R H S is greater, हमें ये पता चल गया। तो अगर आर एच एस बड़ा है इसका मतलब आर एच एस वाला फ्रैक्शन भी बड़ा होगा। यहाँ पे three by seven is greater, हम लोग लिख देंगे थ्री बाई सेवन इज़ ग्रेटर। अब सॉल्व करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को। इसमें बोला गया है determine which rational number is greater in each case. हर एक केस में कौन बड़ा है उसको हमें बताना है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसमें एक या दो हम बना देंगे, उसके बाद बाकी आपको खुद से बनाना है। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन में गिवन है फाइव बाई एट और एक साइड में गिवन है माइनस थ्री बाई सेवन। इसमें कौन बड़ा है हमें बताना है। तो ये तो देखने से ही पता चल जाता है कि फाइव बाई एट बड़ा है क्योंकि ये पॉजिटिव फ्रैक्शन है और थ्री बाई सेवन जो था ये नेगेटिव फ्रैक्शन है, तो इसमें तो कुछ करना भी नहीं है हमें। उसके बाद सेकेंड जो क्वेश्चन है उसमें गिवन है two by three and eight by nine. यहाँ पे दोनों पॉजिटिव है तो इसमें हमें चेक करना पड़ेगा। हम लोग सबसे ईजी मेथड से हम लोग कंपेयर कर लेंगे। इसको मल्टीप्लाई करेंगे और एल एच एस में लिखेंगे नाइन टू जा एट्टीन, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे और आर एच एस में लिखेंगे थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। अब यहाँ पे आर एच एस बड़ा है, इसका मतलब two by three is less than eight by nine, ये हमारा आंसर हो गया। थ्री नंबर को भी सॉल्व कर लेते हैं। इसमें गिवन है माइनस फोर बाई थ्री और एक साइड में गिवन है माइनस सिक्स बाई सेवन। इसको कंपेयर कैसे करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। फोर सेवन जा ट्वेंटी एट माइनस में और थ्री सिक्स जा एट्टीन माइनस में। तो यहाँ पे देखना कौन बड़ा है कौन छोटा है, ध्यान से कंपेयर करना। यहाँ पे नेगेटिव में जो ज़्यादा दिखता है वो छोटा होता है। नेगेटिव में क्या दिख रहा है, नेगेटिव ट्वेंटी एट, ये छोटा नंबर है, और नेगेटिव एटीन ये बड़ा नंबर है। इसका मतलब ये हुआ since minus twenty eight minus twenty eight is less than minus eighteen, so या therefore minus four by three is also less than minus six by seven, ये इसका आंसर हो गया। फोर और फाइव छोड़ देते हैं, सिक्स नंबर को सॉल्व करते हैं। सिक्स नंबर में गिवन है माइनस सेवन बाई इलेवन और दूसरा जो रैशनल नंबर है वो है फाइव बाई माइनस एट। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हो जाएगा सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स पॉजिटिव में और इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, ये हो जाएगा पॉजिटिव में। तो यहाँ पे दिख रहा है कि एल एच एस जो है वो ग्रेटर है, इसका मतलब यहाँ पे लिखेंगे since L H S is greater so यहाँ पे माइनस सेवन बाई एलेवन जो है ये भी ग्रेटर हो जाएगा फाइव बाई माइनस एट से। टू नंबर क्वेश्चन में बोला गया है find the value of x if, ऐसा क्वेश्चन भी हम लोग स्टार्टिंग में ही बनाए थे। एक्स का वैल्यू हमें फाइंड करना है, तो हम बताए थे कि हम लोग दो मेथड से एक्स का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं अगर दो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन या रैशनल नंबर हमें बोला गया हो। एक तो हम लोग कंपेयर करके पता कर सकते हैं, दूसरा हम लोग अल्जेब्रिक मेथड से पता कर सकते हैं। तो दो को हम लोग कंपेयर करके पता कर लेंगे और इस दो को हम लोग अल्जेब्रिक मेथड से बना लेंगे। तो यहाँ पे वन नंबर को सॉल्व करते हैं कंपेयर करके। पहला है three by minus five equal बताया गया है एक्स बाई फिफ्टीन के। तो यहाँ पे देखते हैं कि माइनस फाइव से फिफ्टीन कितने टाइम्स में आएगा। अगर हम लोग माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तभी आएगा। तो ऊपर भी हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे माइनस थ्री से। माइनस थ्री से मल्टीप्लाई जैसे करेंगे तो यहाँ पे कोई नंबर मिलेगा, वही एक्स के इक्वल होगा। तो ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा थ्री थ्री जा नाइन, यानी कि माइनस नाइन, और नीचे तो फिफ्टीन है ही। तो x के जगह पे क्या आया, x के जगह पे माइनस नाइन आया, मतलब लिख देंगे x is equal to minus nine, यही इसका आंसर हो गया। अब थर्ड को बनाते हैं, सेकंड को बाद में बनाएंगे दूसरे मेथड से। थर्ड क्वेश्चन में गिवन है thirty six by x equal to minus four by one. इसको ऐसे लिख दे, minus four by one rational number के फॉर्म में लिख दिए, सॉल्व करना ईजी होगा। अब फोर से थर्टी सिक्स कितने बार में आएगा, माइनस नाइन से मल्टीप्लाई अगर करेंगे तो नाइन फोर या थर्टी सिक्स हो जाएगा। तो नीचे भी हम लोग माइनस नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे, बाई मल्टीप्लाइंग माइनस नाइन यहाँ पे हो जाएगा x equal to minus nine. Second question में है nine by fifteen and x by minus fifty. तो यहाँ पे लिख देते हैं second number nine by fifteen equal to x by minus fifty. अब इसको थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे, बस इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। एक्स वाले टर्म को हम लोग इस साइड में कर देते हैं, x by minus fifty is equal to nine by fifteen. कोई दिक्कत नहीं है, उस वाले साइड को हम लोग इस साइड ले आए। अब x के नीचे फिफ्टी दिख रहा है माइनस में, तो उसको हम लोग उधर भेज देते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, x बचेगा सिर्फ इधर, और ये इधर डिवाइड में था माइनस फिफ्टी, तो उधर जाके मल्टीप्लाई कर देगा। नाइन बाई फिफ्टीन मल्टीप्लाई कर देगा माइनस फिफ्टी को। अब यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव से टेन जा में ख़त्म, ये माइनस टेन जा में। उसके बाद थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन। उसके बाद x का जो वैल्यू है वो आ जाएगा थ्री टेन जा थर्टी, माइनस में थर्टी, ये इसका आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर में गिवन है seven by minus x equal to seven. तो यहाँ पे लिखते हैं question number four, seven by minus x equal to seven. अब इसको सॉल्व करने के लिए हमें x को एक सेपरेट साइड देना पड़ेगा। तो यहाँ पे सेवन इक्वल टू हम लोग लिख सकते हैं सेवन इंटू माइनस एक्स। अब यहाँ पे जो सेवन, ये x जो माइनस में है वो डिवीजन में था तो उधर जाके मल्टीप्लाई में हो गया। अब यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको लिखेंगे मल्टीप्लाई करके, तो ये हो जाएगा माइनस सेवन एक्स।
अब इस माइनस सेवन को इधर ले आएंगे तो ये डिवाइड कर देगा, हो जाएगा seven by minus seven equal to x, और एक्स इक्वल टू हो जाएगा माइनस वन। ये इसका फाइनल आंसर। तो आपको अलजेब्रिक मेथड से समझ में आता है तो अलजेब्रिक मेथड से बनाओ, आपको कंपेयर करके समझ में आता है तो कंपेयर करके बनाओ। दोनों मेथड में से जो इजी लगे उससे आपको बनाना है। क्वेश्चन नंबर थ्री में जितना क्वेश्चन गिवन है सबको हमें कंपेयर करना है। दो रैशनल नंबर गिवन है और बताना है कि कौन सा रैशनल नंबर ग्रेटर है, कौन सा स्मॉलर है, या दोनों रैशनल नंबर इक्वल है, ये भी हमें बताना है। जैसा हमने क्वेश्चन नंबर वन में सॉल्व किया था जिस मेथड से, उसी तरह इसमें भी हमें सॉल्व करना है और बताना है कि कौन सा साइड ग्रेटर है या स्मॉलर है या दोनों साइड इक्वल है। तो एक नंबर को बना के फिर से दिखा देते हैं, वैसे ही सबको बनाना है। यहाँ पे गिवन है माइनस टू बाई नाइन और एक साइड में गिवन है eight by minus thirty six. Cross multiplication करेंगे और सबसे पहले हम लोग एल एच एस में लिखेंगे टू इंटू थर्टी सिक्स करेंगे तो यहाँ हो जाएगा माइनस सेवेंटी टू और उसके बाद नहीं प्लस हो जाएगा, दोनों नेगेटिव नंबर है ना, मल्टीप्लाई होने के बाद आंसर जो आएगा प्लस में आएगा। उसके बाद नाइन एट जब हो जाएगा सेवेंटी टू। तो अब देख रहे हैं कि दोनों साइड जो है इक्वल आ रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि माइनस टू बाई नाइन और एट बाई थर्टी सिक्स जो है, माइनस थर्टी सिक्स जो है, दोनों इक्वल है, यहाँ पे हमें पता चला। उसी तरीके से टू को भी बना सकते हो, इसको इसको गुना करोगे फाइव सिक्स जा थर्टी होगा, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स होगा। आर एच एस ग्रेटर आ रहा है मतलब फोर बाई सिक्स बड़ा है। आपको इस सबको उसी तरह क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके अपने से सॉल्व कर लेना है। अगर इनकेस कोई डाउट रहा, किसी क्वेश्चन में आंसर नहीं आएगा तो आप व्हाट्सएप ग्रुप पर सेंड कर सकते हो। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। क्वेश्चन नंबर फोर में बोला गया है arrange the following in ascending order. तीन रैशनल नंबर हमें दोनों क्वेश्चन में गिवन है और हमें असेंडिंग ऑर्डर में सजाना है। क्वेश्चन नंबर वन को आपको खुद से बनाना है। क्वेश्चन नंबर टू कैसे बनेगा इसको अच्छे से स्टेप वाइज हम बता देते हैं। क्वेश्चन नंबर वन बहुत ईजी है क्योंकि इसमें कोई भी किसी में नेगेटिव साइन नहीं है। तो टू नंबर में गिवन है हमें माइनस थ्री बाई फोर, दूसरा रैशनल नंबर है minus five by minus twelve और तीसरा रैशनल नंबर गिवन है माइनस सेवन बाई सिक्सटीन। अब देखो यहाँ पे एक चीज़ हम लोग कर सकते हैं, minus five by minus twelve दोनों में सेम सिंबल है, इसका मतलब ये सिंबल कट जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं माइनस थ्री बाई फोर वैसे ही रहेगा, उसके बाद ये हो जाएगा फाइव बाई ट्वेल्व क्योंकि ऊपर नीचे दोनों का सिंबल कट जाएगा, और ये हो जाएगा माइनस सेवन बाई सिक्सटीन। अब हमें इसको असेंडिंग ऑर्डर में सजाना है। असेंडिंग ऑर्डर में सजाने के लिए क्या कर सकते हैं हम लोग, पहले तीनों का डिनोमिनेटर पार्ट जो है उसको इक्वल करेंगे। हम लोग पहले फाइंड आउट करेंगे LCM of फोर, ट्वेल्व एंड सिक्सटीन। यहाँ पे निकालते हैं फोर, ट्वेल्व एंड सिक्सटीन का एलसीएम। टू से पहले जाएगा, टू टू जा फोर, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन, फिर टू से जाएगा टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, अब तो नहीं जाएगा कहीं, तो टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, तो इसका एलसीएम आ गया फोर्टी एट। अब जब एलसीएम फोर्टी एट आया, इसका मतलब ये हुआ कि हमें तीनों का डिनोमिनेटर को फोर्टी एट ही रखना पड़ेगा। तो हम लोग तीनों का डिनोमिनेटर फोर्टी एट रख रख के यहाँ पे लिख देते हैं। इसका भी फोर्टी एट आना चाहिए, इसका भी फोर्टी एट आना चाहिए, इसका भी फोर्टी एट आना चाहिए। अब यहाँ पे हम लोग कंपेयर करेंगे जैसे हम लोग पिछले क्वेश्चन में किए थे। फोर से आ गया फोर्टी एट, तो कितने टाइम्स में आएगा हमें पहले फाइंड आउट करना होगा। तो अगर हम लोग इसको ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी एट आएगा, इसीलिए हम लोग ऊपर भी ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करके यहाँ का नंबर फाइंड कर लेंगे। ट्वेल्व थ्री जा होता है थर्टी सिक्स, तो यहाँ पे माइनस थर्टी सिक्स हो जाएगा। उसके बाद उसी तरह ट्वेल्व से देखेंगे कि फोर्टी एट कितने में आता है, फोर टाइम्स में आता है, तो यहाँ भी हम लोग फोर से मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिख देंगे, फोर फाइव जा ट्वेंटी। उसके बाद यहाँ पे सिक्सटीन है, सिक्सटीन से फोर्टी एट कितने बार में आता है देखो, थ्री टाइम्स में आता है, तो यहाँ भी थ्री से मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिख देंगे, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, और यहाँ पे नेगेटिव साइन था इसलिए माइनस ट्वेंटी वन। अब जो तीनों फ्रैक्शन है तीनों का डिनोमिनेटर सेम आया। अब हम आसानी से बोल सकते हैं कि कौन बड़ा है और कौन छोटा है। तीनों फ्रैक्शन में, इसमें, इसमें और इसमें सिर्फ एक ही फ्रैक्शन है जो कि पॉजिटिव है, ये बीच वाला है ना, तो ये तो सबसे बड़ा हो गया, बाकी का दोनों नेगेटिव है तो वो छोटा हो गया। और जो नेगेटिव में सबसे बड़ा दिखता है वो सबसे छोटा होता है। इसका मतलब ये हुआ कि minus thirty six by forty eight जो है ये सबसे छोटा हो गया, उससे बड़ा हो गया minus twenty one by forty eight और सबसे बड़ा हो गया ट्वेंटी बाई फोर्टी एट। अब इसको इन तीनों को अपने ओरिजिनल फॉर्म में लिख देते हैं हम लोग। Thirty six by forty eight किससे हम लोग लिखे थे, थ्री बाई फोर से लिखे थे, तो ये हो गया माइनस थ्री बाई फोर। उसके बाद ये जो है minus twenty one by forty eight ये किससे आया था, minus twenty one by forty eight last वाला, यानी कि minus seven by sixteen, minus seven by sixteen. और लास्ट में जो ट्वेंटी बाई फोर्टी एट है वो इससे बना था, ये फाइव बाई ट्वेल्व से, तो यहाँ पे लिखते हैं minus five by minus twelve. ये हो गया असेंडिंग ऑर्डर। हम लोग असेंडिंग ऑर्डर में जो बोला गया था लिखने के लिए, ये हम लोग असेंडिंग ऑर्डर में लिख दिए। अब जैसे हमने क्वेश्चन नंबर टू को स्टेप बाय स्टेप बनाया, उसी तरह आपको क्वेश्चन नंबर वन को भी बना लेना है। नीचे वाले का एलसीएम लेंगे और उसी के अकॉर्डिंग न्यूमरेटर वाले पार्ट को हम लोग चेंज कर देंगे और उसके बाद हम लोग आसानी से उसको असेंडिंग ऑर्डर में सजा देंगे। अब क्वेश्चन नंबर फाइव को भी हमें उसी तरह सॉल्व करना है। इसमें भी हमें डिनोमिनेटर को पहले सेम करना है, उसके बाद हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में इसको अरेंज करना है। तो क्वेश्चन नंबर वन हम बना देते हैं, क्वेश्चन नंबर टू आपके लिए छोड़ते हैं। क्वेश्चन नंबर वन में जितना सारा डिनोमिनेटर है पहले उसका एलसीएम लेंगे। क्या क्या है, एलसीएम ऑफ फाइव टू, अच्छा यहाँ पे देखो माइनस में दिया है तो हम लोग उसको माइनस में नहीं लिखेंगे, हम लोग पॉजिटिव में ही रख के एलसीएम निकालेंगे। ये फिफ्टीन हो गया और फाइनल लास्ट में टेन है, तो इन सब का एलसीएम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, फाइव टू फिफ्टीन और टेन। सबसे पहले टू से डिवाइड होगा, फाइव में नहीं होगा, टू वन जा टू, फिफ्टीन में नहीं होगा, टू फाइव जा टेन। अब फाइव से डिवाइड करेंगे, फाइव वन जा फाइव, वन उतर गया, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव वन जा फाइव। अब मल्टीप्लाई कर देते हैं, टू फाइव जा टेन और टेन थ्री जा थर्टी, तो इसका एलसीएम जो है एलसीएम इक्वल टू थर्टी आ गया। अब इसी एलसीएम के इसी एलसीएम के अकॉर्डिंग हम लोग सबको चेंज कर देंगे। चार फ्रैक्शन हमारा है, दो तीन चार, सबके नीचे थर्टी आना चाहिए, थर्टी थर्टी थर्टी। इसको थोड़ा सा हमें रीअरेंज करके लिखना होगा ताकि नीचे का जो माइनस सिंबल है वो हट जाए। पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में हम लोग बना लेंगे, ये चीज़ पहले हमें कर लेना था। तो यहाँ पे अभी हम लोग कर देते हैं, ये हो जाएगा टू बाई फाइव, नीचे नेगेटिव सिंबल नहीं रहना चाहिए। ये हो जाएगा माइनस वन बाई टू, उसके बाद ये हो जाएगा minus eight by fifteen. Standard form में हमने एक Worksheet वन या टू में सीख लिया था। और ये हो जाएगा three by ten, standard form में हो गया, नीचे किसी में नेगेटिव साइन नहीं है। अब यहाँ पे फाइव है और यहाँ पे थर्टी है, फाइव सिक्स या थर्टी, तो ऊपर सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, सिक्स टू जा ट्वेल्व यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे टू है, यहाँ पे थर्टी, तो टू से फिफ्टीन मल्टीप्लाई करना पड़ता है, तो ऊपर भी हम लोग फिफ्टीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, माइनस फिफ्टीन हो गया। यहाँ फिफ्टीन, यहाँ थर्टी, टू टाइम्स में आता है तो ऊपर भी हम लोग टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, टू एट जा सिक्सटीन, तो माइनस सिक्सटीन। उसके बाद फाइनली लास्ट में यहाँ टेन है, यहाँ थर्टी है, तो थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई हुआ है, तो ऊपर भी हम लोग मल्टीप्लाई थ्री कर देंगे, तो ये हो जाएगा थ्री थ्री जा नाइन। तो इस तरह से चार इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हमें मिल गया। अब हमें बताना है कौन सबसे छोटा है, उससे बड़ा कौन है, उससे बड़ा कौन है, सबसे बड़ा कौन है। जो सबसे छोटा होगा वो इन दोनों में से ही हो सकता है, क्योंकि ये दोनों नेगेटिव रैशनल नंबर है। तो सबसे छोटा कौन होगा, ये होगा, क्योंकि ये ज़्यादा नेगेटिव है। तो ये हो जाएगा माइनस सिक्सटीन बाई थर्टी सबसे पहले, उसके बाद आएगा माइनस फिफ्टीन बाई थर्टी, उसके बाद कौन आएगा, nine by thirty, nine by thirty. Ascending order में हम लोग कर रहे हैं। फाइनल लास्ट में सबसे बड़ा आएगा ट्वेल्व बाई थर्टी। अब सबका रियल फॉर्म हम लोग लिख देंगे। रियल फॉर्म क्या क्या था, इस सिक्सटीन बाई थर्टी का रियल फॉर्म क्या है, ये थर्ड वाला माइनस एट बाई फिफ्टीन, यहाँ पे लिख देंगे माइनस एट बाई फिफ्टीन। उसके बाद इस फिफ्टीन बाई थर्टी का रियल फॉर्म कौन है, ये सेकेंड वाला, यानी कि ये सेकेंड वाला, तो ये हो जाएगा minus one by two, minus one by two. उसके बाद ये नाइन बाई थर्टी का रियल फॉर्म क्या है, ये थर्ड फोर्थ वाला, यानी कि ये फोर्थ वाला, थ्री बाई टेन।
थ्री बाई टेन लिख दिए। और उसके बाद ये फाइनली जो लास्ट में है ट्वेल्व बाई थर्टी, यानी कि ये ट्वेल्व बाई थर्टी, ये फर्स्ट वाला, तो ये टू बाई फाइव हम लोग सबसे लास्ट में लिखेंगे। सबसे बड़ा रैशनल नंबर यही हो गया। तो इस तरह से ये हो गया हमारा असेंडिंग ऑर्डर। आपको इसी तरह से सबका पहले डिनोमिनेटर को सेम करना है, उसके बाद आपको सबको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर देना है। सिमिलरली क्वेश्चन नंबर टू को भी सॉल्व कर लेना है। सबसे पहले डिनोमिनेटर में जो जो भी है उसका एलसीएम निकालना है। एलसीएम को एक नंबर आएगा। एलसीएम से पहले सबको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है, क्योंकि नीचे कोई भी नेगेटिव नहीं होना चाहिए। तो पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के बाद नीचे जो जो नंबर दिखेगा उसका एलसीएम आना चाहिए, एलसीएम लाना है। एलसीएम लाने के बाद सबका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है सेम एलसीएम के साथ, और उसके बाद हमें अरेंज कर देना है असेंडिंग ऑर्डर में। जब असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज हो जाए उसके बाद हमें उसका ओरिजिनल फॉर्म लिख देना है। ये हो गया फाइनल आंसर असेंडिंग ऑर्डर में। तो बस इस वीडियो में इतना ही। आई होप सारा क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आया होगा और कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। इनकेस अगर कोई डाउट है तो आप व्हाट्सएप ग्रुप पर जाकर मुझसे पूछ सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को अपने क्लासमेट के साथ ज़रूर शेयर करना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए worksheet के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखो और अच्छे से पढ़ाई करते रहो।